Scanner photograph and signature should be in J P G and J P E G format. So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, आज की वीडियो में बात कर रहे होंगे वैसे स्टूडेंट जो भी स्टूडेंट JEE Main दो हज़ार चौबीस में अपेयर हो रहे हैं, यानी कि जिनका भी एग्जाम दो हज़ार चौबीस में है। तो फ्रेंड्स, जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करोगे सेशन वन के लिए या सेशन टू के लिए, तो आपको इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या अपलोड हो रहे हैं इसके बारे में मैं फुल डिटेल्स कर देता हूं। जो भी स्टूडेंट ओ बी सी के हैं या जनरल के हैं या एस सी एस टी के हैं या पी डब्ल्यू के कैंडिडेट हैं, तो बहुत से स्टूडेंट का डाउट था कि भैया क्या क्या अपलोड हो रहा है, और मैं उसका फॉर्मेट भी बताऊंगा कि कितना के बी का होना चाहिए। और यह जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है इसमें आपको सारा चीज़ दिया हुआ है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जितना भी आपको अपडेट रहेंगे आपको सबसे पहले मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है आपको मैं टेलीग्राम में या व्हाट्सएप ग्रुप में प्रोवाइड करा दूंगा, तो प्लीज़ आप जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे टेलीग्राम और मेरे व्हाट्सअप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और या ग्रुप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, तो ये आपको मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन बुलेटिन। तो इसमें सारा चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन रहता है, जैसे का शेड्यूल वगैरह जितना कि कब से कब तक रजिस्ट्रेशन वगैरह होगा, डिटेल्स इन्फॉर्मेशन इसमें सारा चीज़ रहता है। ओके, तो मैं अभी मैं लेकर चलता हूं आप लोग का कि क्या क्या अपलोड होंगे डॉक्यूमेंट। और यहाँ पर जैसे कि आप लोग को पता है कि एक नवंबर से लेकर तीस नवंबर तक आप लोग का online application form fill up होगा। ओके, आज तीन तारीख हो चुका है और आप लोग का फर्स्ट सेशन का रिजल्ट भी थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, बारह फरवरी दो हज़ार चौबीस को रिजल्ट भी आ जाएगा इसका। उसके बाद से तो सेशन टू के लिए भी एप्लीकेशन फॉर्म दो फरवरी से स्टार्ट होगा दो हज़ार चौबीस में और दो मार्च को आप लोग का लास्ट हो जाएगा। और इसका भी रिजल्ट देख सकते हो पच्चीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस में आप लोग का रिजल्ट भी आ रहा है सेशन टू के लिए भी। तो सारा इन्फॉर्मेशन इसे इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में रहता है, कितना आपको फी लग रहा है देख सकते हो O B C S C S T के लिए, जनरल के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं इसको पी डी एफ को मैं अपने ग्रुप में डाल दूंगा, व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप में, तो आप देख लीजिएगा। तो प्लीज़ जाकर ज्वाइन हो जाइए, डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में आपको लिंक दिया हुआ है। ओके, अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि जब आपका प्रोसेस होगा, ओके, नीचे मैं देखता हूँ सेवन नंबर में था, हाँ आ जाता है आपको कि क्या अपलोड होंगे, आप ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको क्या क्या लगेगा जब आप रजिस्ट्रेशन यानी कि application form fill up JEE Main session one के लिए करोगे या टू के लिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है the recent photograph should be either in colour on black and white with eighty percent face without mask, mask नहीं लगाना, visual including against a white background. तो आप लोग उसका बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए और आपको रिसेंट फोटोग्राफ होनी चाहिए। ओके, उसके बाद यहाँ पर सेकेंड देख सकते हो लिखा हुआ है कि the scanner photograph and signature should be in J P G and J P E G format. तो आपको जो फोटोग्राफ होगा वो जेपीजी में होना चाहिए। ओके, थर्ड में है कि the size of scanner photograph should be ten K B to two hundred K B, यानी कि जो आपका फोटो का साइज होना चाहिए, और अगर आपने से भर रहे हो फॉर्म फिलअप कर रहे हो, टेन के बी से लेकर टू हंड्रेड के बी के बीच में आपको रखना है, जो कि ऑनलाइन आपको रिसाइज हो जाएगा फोटो, आप गूगल पर कर लोगे तो। फिर है उसके बाद the size of scanner signature should be four K B and thirty K B, तो चार के बी से लेकर आपको तीस के बी के बीच में आपको सिग्नेचर होनी चाहिए। ओके, और उसके बाद है the size of scanner copy P W certificate should be between fifty K B to three hundred K B. तो आपको जो पी डब्ल्यू के स्टूडेंट हैं तो उनको फिफ्टी के बी से लेकर तीन सौ के बी का वो पी डी एफ अपलोड कर सकते हैं। अब बात आ जाता है ओ बी सी के लिए। तो फ्रेंड्स ओ बी सी के लिए ओ बी सी ncl certificate certificate आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम नहीं लग रहा है। जब आपका जोसा काउंसलिंग होगा उस समय एक मार्च दो हज़ार चौबीस के बाद का आपको होना चाहिए ओ बी सी ncl certificate. तो आपको केवल आपको पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए सर्टिफिकेट लग रहा है, बाकी और कोई का नहीं लग रहा है। ओके, जब आपका रजिस्ट्रेशन होगा तो यही इसमें आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दिया हुआ है। और फ्रेंड्स इसमें सारा चीज़ आपको इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, आप देख सकते हो। मैं इसको टेलीग्राम में ग्रुप में डाल देता हूँ। ओके, तो कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, सेवेंटी फाइव परसेंट से रिलेटेड भी या कोई भी, तो मैं आपको वीडियो बना समझा दूंगा। चलिए, thank you so much friends.